हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको कुकर में चावल बनाने का एकदम परफेक्ट तरीका बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कुछ चावल लिए हैं। तो आपको जितने भी चावल बनाने हो तो ये थोड़ा पुराने चावल है। चावल जितना पुराना हो जाता है उतना ही अच्छा बनता है, ये खासियत होती है। तो नए चावल जो है आपस में चिपकते हैं, लेकिन पुराना चावल चिपकता नहीं है और उसकी जो क्वांटिटी है बनने के बाद काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, जिसको हमारी भाषा में चावल का सैलाना कहते हैं, यानी कि ज़्यादा मात्रा में बन जाते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे पानी। तो आपको इतना पानी डालना है कि चावल अच्छे से डूब जाए। तो यहाँ पर मैं बहुत ही बढ़िया क्लीनिंग की टिप बता रही हूँ, जिससे चावल आपका बहुत अच्छे से क्लीन होगा, सॉफ्ट भी बनेगा। इसमें हम आधा चम्मच करीब नमक मिला देंगे और इसको हम ढक करके पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। इससे जो चावल है बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और इसकी जितनी गंदगी है वो काफ़ी हद तक क्लीन हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमने पाँच मिनट के लिए इसको रख दिया था, तो ऊपर जो पानी है कुछ इस तरह से हो गया है, झाग जैसा आ गया है, क्योंकि इसमें जो स्टार्च रहता है वो अपने आप ही ऊपर आ जाता है नमक की वजह से। अब हम इसको हल्के हल्के हाथों से क्लीन करेंगे। चावल को कभी भी आपको रगड़ के क्लीन नहीं करना है, इससे चावल टूट जाता है और इसके जो पोषक तत्व हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। बिल्कुल लाइट हैंड से आपको इसको क्लीन करना है। तो आप देख सकते हैं इसका पानी गंदा हो गया है, तो इसको हम अलग निकाल लेते हैं। अब हम इसमें फिर से एक बार पानी डालेंगे। तो इसको चावलों को हम करीब दो बार वॉश करेंगे, एक बार और हम इसी प्रोसीजर में इसको वॉश करेंगे। तो नमक की वजह से हमें चावल को ज़्यादा वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें जो स्टार्च हैं या ऐसी चीज़ें हैं जो नुकसान करती हैं वो अपने आप ही निकल जाती हैं। तो इसको हम हल्के हल्के हाथों से फिर से वॉश करेंगे और फिर से एक बार इसका पानी निकाल देंगे। तो जब थोड़ा पानी रह जाए तब आप नीचे इस तरह से हाथ लगा लीजिए, तो जितने भी चावल के दाने आएंगे वो आपके हाथों में ही आ जाएंगे, वेस्ट नहीं होंगे। तो हमने चावल को खूब अच्छे से वॉश कर लिया है। अब देखिएगा आपका चावल बहुत ही सॉफ्ट बनेगा इस तरीके से। तो अब आपको क्या करना है कि इसके लिए आपको लेना है कुकर। तो कुकर में अब हम डालेंगे सबसे पहले इन चावलों को। अब यहाँ पर पानी डालने के लिए आप सुन लीजिए कि आपको जितनी क्वांटिटी में चावल लिए हैं आपने उतनी ही क्वांटिटी में आपको पानी लेना है। बहुत से लोग डबल कर देते हैं, उससे चावल गीले हो जाते हैं, एकदम चिपक जाते हैं, उनके अंदर पानी ज़्यादा मात्रा में भर जाता है। क्योंकि पहले भी हमने इसको पाँच मिनट के लिए भिगो करके रखा था तो थोड़ा सा पानी उसने उस समय एब्जॉर्ब कर लिया था। तो बस आपको उतना ही डालना है पानी। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। तो आप ऑयल भी डाल सकते हैं या बटर भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर देसी घी डाल रही हूँ और मैं यहाँ पर आधा नींबू का रस डाल रही हूँ।
नींबू के रस से चावल एकदम वाइट बनता है और घी से चावल चिपकता नहीं है। थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया है, ये ऑप्शनल है। मेरे बच्चे सूखे खाते हैं, इस वजह से मैंने थोड़ा सा नमक इसमें डाल दिया है। इसकी हम लिड बंद कर देते हैं और इसको हम गैस में रख देंगे। गैस में पहले आपको फुल फ्लेम पर रखना है, जैसे ही कुकर में प्रेशर बनने लगे फिर आपको फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। लो फ्लेम पर आपको दो सीटियाँ इसमें लगवानी है। कभी-कभी डिपेंड करता है आपके कुकर पर कि कितनी सीटी इसमें चाहिए होती हैं। तो यहाँ पर मेरे कुकर में सिर्फ दो सीटी में ही मेरे चावल जो है पक जाते हैं। तो मैं दो सीटी लगवा देती हूँ। तो दो सीटी इसमें लग चुकी हैं, गैस को हम बंद कर देते हैं और इसका हम खूब अच्छे से प्रेशर निकल जाने देंगे। प्रेशर निकलने के बाद भी आपको पाँच मिनट तक इसको कुकर को ऐसे ही रखे रहने देना है। इससे चावल अंदर तक सॉफ्ट हो जाता है। आप देख सकते हैं इसका लगभग प्रेशर निकल गया है, फिर भी मैं इसको पाँच मिनट तक रखे रहने देती हूँ। तो अब ये पूरी तरह से प्रेशर भी निकल गया है, पाँच मिनट तक मैंने इसको और रखे रहने दिया है। अब अब हम ढक्कन को खोल लेंगे। चावल की विशेषता यही होती है, खाने में एकदम सॉफ्ट होना चाहिए और एकदम चिपका हुआ नहीं होना चाहिए। अब आपको कोई भी स्पैचुला लेना है, उसका जो उल्टा हिस्सा होता है ना, उस हिस्से से आपको चावल को अच्छे से मिलाना है। इससे चावल खराब नहीं होता है। अगर आप दूसरे हिस्से से मिलाएंगे तो चावल आपस में चिपक जाते हैं, कुछ चावल कट भी जाते हैं। तो इस तरह से आप चावल को अलग-अलग कर लीजिए। तो ये देखिए कितने अच्छे से चावल अलग हो गए हैं। अब आप एक थाली ले लीजिए या ट्रे, कुछ भी बड़ा सा बर्तन ले लीजिए और उसमें चावलों को आप निकाल दीजिए। तो तुरंत ही आप गरम में ही निकाल दें, इससे चिपकता नहीं है चावल और अच्छा बनता है। तो अब इसको हम अच्छे से फैला देते हैं चम्मच से, ताकि जब चावल ठंडा होगा तो आपस में चिपकेगा नहीं और बहुत बढ़िया बनेगा। तो ये सॉफ्ट बहुत बना है। चावल की विशेषता यही होती है, चावल खाने में एकदम नरम होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए और बहुत ज़्यादा चिपका हुआ, बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। तो देखिए चावल हमारा कुछ इस तरह से बना है। तो हमने इसको ठंडा हो जाने दिया है, तो इसको हम अलग एक ट्रे में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए बहुत बढ़िया हमारा चावल बना है। तो ये चावल ऐसा नहीं है कि मैंने बहुत अच्छी क्वालिटी का लिया हो, नॉर्मल जो घर पर यूज़ होता है मैंने वही चावल लिया है, क्योंकि इससे भी बहुत अच्छे अच्छे चावल आते हैं, वो बड़े साइज़ का बहुत होता है। तो मैंने नॉर्मल चावल लिया है। तो इस तरह से आप कुकर में बनाइए चावल, बहुत बढ़िया बनता है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए चावल में हम डालेंगे राजमा और राजमा चावल को हम सर्व करेंगे। तो मैंने राजमा की सब्ज़ी आज बनाई हुई है, पंजाबी राजमा, तो उसका वीडियो आज ही आने वाला है, तो आप उसको ज़रूर देखें। बहुत बढ़िया राजमा बने हैं। तो चावल राजमा को मैं आपको खा करके दिखाती हूँ। वाह, बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें इस तरह से चावल बना करके, और राजमा का वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को।